हेलो एवरिवन वेल्कम बैक टू माय जैनल किचिन रनवी 90 और आज मैं आपके लिए लिकर आई हूँ मश्रूम की एक मसालेदार सबजी मश्रूम मसाला बहुत ही टेस्टी सबजी है और एक यूनिक तरीके से बनाई है मैंने तो आप इस तरीके को जरूर ट्राइ कीजिएग और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और मुझे कॉमें लिखकर जरूर बताएं कि आप सबको मेरी रेसीपी कैसी लगती है और चली शुरू करते हैं सबसे पहले तो जो को हमें एक बड़ी से बाउल में ट्रांसफर करना है और इसके अंदर डालना है या तो आप मैटा डाल सकते हैं या आप आटा भी यूज कर सकते हैं या आप कौन फ़्यू स्टार्च डाल सकते हैं तो यह menne आटा लिया है नॉमल ऑवेलियू होता ताकि इसे और में कमकर में चंतì कूटेर के लिए कृटंगा रिक्षाथा ताक्राइब एकूनने Amo का को हेए आप शुर्प करने के बाद में आको इसे पानी से बाशकर ना है इसमें हमने का डालिया कुप शारा और कम से कम आपको इसे दो से तीन बार पानी से वाश करना है ताकि ये क्लीन हो सके ये देखिए हमारी जो मश्रूम है वो क्लीन हो चुके हैं अब हमें इसके लिए लेने हैं तीन टमाटर दो प्याज दो हरी मिर्च तो सबसे पहले हम प्याज कट कर लेते हैं क्योंकि हमें मस तीन चमच चार चमच अब उसमें जीरा डालेंगे एक चमच और बड़ी लाइची एक दाल्चीनी की लकड़ी तेजपत्ता और लॉंग तीन से चार लॉंग डालें और तेजपत्ता इसके बाद डालेंगे जो हमने अन्यन कट करी हैं तब तक हम टमाटर कट कर लेते हैं और टमाटर भी हम ऐसे स्लाइस बड़े बड़े कट कर लेंगे और यह जो आप पका रहे हैं प्याज को उसे मीडियम फ्लेम पर पकाए नहीं तो जल जाएगी इसके बाद यह लेजन की छहसाद कर लिया है इसे भी हम करस्ट कर लेंगे लेजन की हमने प्यूरी नहीं बनानी है इसे इस तरह से करस्ट करना है खाली ताकि यह हलका हलका दरदरा रहे हरी मिर्स भी चॉप कर लेंगे हम दो हरी मिर्स लिया है मैंने तो यह हमारी chopping हो चुकी है अब चलते हैं प्याज की तरफ अब डालेंगे इसमें टमाटर कदर चेंज हो चुका है प्याज का cooking process को fast करने के लिए नमक डालेंगे और mix कर लेंगे अब टमाटर जब तक गलें तब तक हमें cook करना है इनको अब इसमें डालेंगे हम थोड़ी से मसाले मसालों में सबसे पहले हल्दी पाउडर आदी चमच धनिया पाउडर एक चमच मिक्स कर देंगे और लाल मिर्स पाउडर डालेंगे तो आप लाल मिर्स पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं मैंने एक चमश लाल मिर्स पाउडर डाला है फिर से मिक्स कर देंगे तो ये जो हमारा मसाला है वो बंकर तयार है अब हम इसे थंडा होने के लिए छोड़ देंगे हमें इसे घ्राइंड करना है अब जो मश्रूम है हम उन्हें भी प्रिपैर कर लेते हैं मश्रूम हमने वाष कर लिए थे अच्छे ऍे चलीन कर लिए थे अब हमें इसकी करनी है कटिंग तो जो mushroom का यह portion होता है ना site वाला, इसे हमें थोड़ा-thोड़ा cut कर लेना है, क्योंकि यह थोड़ा-thोड़ा tight हो जाता है, तो इस तरह से सब mushroom मैं से हमें cut कर लें, और mushroom पकने के बाद में थोड़े से size में छोटे हो जाते हैं, shrink हो जाते हैं, तो कोशिस करें कि mushroom का piece हम बड़ ही रखें तो मैंने वन बाई टू ही कट किया है जब को अब इसके बाद एक पैन लेंगे पैन में हम दो बड़ी चमच बटर डालेंगे बटर को हल्क का सब मैल्ट होने देंगे और इसमें डालेंगे यह मश्रूम जो हमने कट करें थे अच्छी तरह से इन्हें मिक्स करेंगे और इस तमये पर आप जो फ्लेम हैं वो हाई रखें हाई फ्लेम पर हमें इन्हें सौते करना है जब तक इनका कलर चेंज न हो जाए और हमें इन्हें चलाते भी रहना है यह देखें कलर चेंज हो चुका है अब हम इने अलग बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे अब चलते है मसाली की तरफ हमारा मसाला भी ठंडा हो चुका है अब उसे कर लेंगे ग्राइन इसकी हमें एक बहुत ही अच्छी सी प्यूरी बनानी है अगर आप थोड़ा सा मसाला मुह में आई इस तरह से खाना चाहते हैं तो आप इसे थोड़ा सा दरदरा भी पीश सकते हैं यह हमने कुक किया है वह भी बटर में किया है और जो बचा हुआ है इसे भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से जार में और इसमें डाल देंगे प्यूरी में और अब एक बॉल आने देंगे इसके अंदर पहले तो मिक्स कर लें अच्छे से अब इसमें बॉल आने दें यह देखि करिएगा बहुत ही टेस्टी सब्जी बनकर तयार होने वाली है यह मेरे तो अभी से मुं में पानी आ रहा है आम शूर आप लोगों को भी काफी अच्छा लग रहा होगा इसे देखकर हल्किसी एक चमच कसुरी मैथी चिसमें क्रस करके डाल देंगे और मिक्स कर देंगे फोड़ा सा गरम मसला डालेंगे डालें कॉर फुर टी-星 여기까지 कर देंगे और यहें ड़क कर दो मिनित के लिए दू करेंगे दो मिनिट के बाद मैं आपको दिखाती हूं हमारी सब्जी बहुत ही अच्छी तयार हुए है बहुत ही अच्छा अरोमा इसमें आ रहा है तो इस तरह से आप सब्जी तयार करिए बहुत ही अच्छी सब्जी बनकर तयार होगी आप इसे पराठे के साथ और रोटी के कर सकते हैं इन फेक्ट आप से राइस के साथ भी खा सकते हैं बहुत ही यम सब्जी बंकर तयार हुई है तो आप मुझे कॉमेंट सेक्षिन में लिकर जरूर बताईएगा आपको मेरी रेसीपी कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और मश्रूम की सब बनानी के लिए मैं आपको एक टिप देखे जाती हूं कि जब आप मस्रूम की सब्जी बनाते हैं तो कोसिस करें कि जो मस्रूम का पीस है जो आपने कटिंग की है वो थोड़ी बड़ी ही करें जैसे कि वन बै टू मैंने करी थी तो ऐसे ही करें क्यांकि आप सूप नहीं बना रहे हो कि आपको छोटी-छोटी सब्जी चाहिए यह पकने के बाद में स्रिंक हो जाता है तो यह एक आपको टिप देदी हूं इसी के साथ मिलूंगे आप से अगले वीडियो में थेंक्यों सो मच एंड बाबाई